किसी भी साउथ इंडियन रेसिपी के साथ अगर इस चटनी को सर्व किया जाए तो उस रेसिपी का टेस्ट डबल हो जाता है। तो स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल Sgfoodworld में। मैं लौटी हूँ एक ऐसी रेसिपी के साथ जो साउथ इंडियन की जान है, coconut chutney. Coconut chutney को बनाने के लिए बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है और बन तो ये फटाफट जाती है। इस रेसिपी की शुरुआत करने से पहले Sgfoodworld को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें ताकि आगे आने वाली recipes की नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। इजी टू मेक चटनी के लिए इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। चार से पाँच Kadhi Patta leaves, one by eight teaspoon Kala Namak, वन फोर टीस्पून सफ़ेद नमक, वन फोर टीस्पून Sarso, टू टीस्पून Peanuts जो कि रोस्टेड होने चाहिए। इसकी जगह आप भुने हुए चने भी ले सकते हैं या फिर चने की दाल को रोस्ट करके भी ले सकते हैं। मेन इंग्रेडिएंट यानी कि नारियल, वो लेना है आपको अस्सी ग्राम। फ्रेश नारियल लेना है। अगर आप घर पे पड़ा हुआ सूखा गोला यूज़ करना चाहते हैं तो उसको एक घंटे के लिए पहले भिगो दें और उसके ऊपर से छिलका उतार दें। छिलका उतारने से इस चटनी का कलर जो है बिल्कुल वाइट बनता है, जैसे मार्केट में मिलती है। और लेना है आपको फोर टेबलस्पून दही, एक Hari Mirch जिसके टेल और हेड कट कर लेंगे। आप Hari Mirch मोटी या बारीक दोनों ले सकते हैं, तीखे के अकॉर्डिंग जितना तीखा आपको चाहिए। सारे इंग्रेडिएंट्स रेडी हैं, चलिए बनाते हैं coconut chutney. जो नारियल हमने लिया था उसको छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। अब लेंगे मिक्सी जार और उसमें ऐड करेंगे ये टुकड़े। मैंने छोटा वाला इसका मिक्सी जार लिया है, इसलिए मैं थोड़े-थोड़े करके ही नारियल के टुकड़ों को पीसूंगी। अब ऐड करेंगे Kala Namak, साथ ही साथ ऐड कर देंगे सफ़ेद नमक, Peanuts जो रोस्ट की हुई थी। अब ऐड करेंगे दो टेबलस्पून दही, दो टेबलस्पून बाद में ऐड करेंगे हम। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, ब्लेंड कर लेंगे अच्छे से। पानी एक बारी में ऐड ना करें सारा, धीरे धीरे करके ऐड करें ताकि ये अच्छे से पिस जाए। बहुत ही टेस्टी लगती है ये coconut chutney. साउथ इंडियन की breakfastrecipe के साथ ऑसम coconut chutney ज़रूर ट्राई करें। साथ ही साथ ऐड करेंगे एक Hari Mirch और अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। ध्यान रखिएगा कि पानी एक बारी में ऐड ना करें, धीरे-धीरे करके पानी ऐड करें ताकि कंसिस्टेंसी जैसी हमें coconut chutney के लिए चाहिए बिल्कुल वैसी मिले, ना ही ज़्यादा थिक ना ही ज़्यादा थिन।
Dosa हो, उत्पम हो या फिर idli, ये किसी भी रेसिपी का टेस्ट डबल कर सकती है। ये चटनी ज़रूर ट्राई करें और बहुत आसानी से बन जाती है। coconut chutney को आप फ्रीज़र में स्टोर करिए तीन से चार दिन के लिए और ये बिल्कुल फ्रेश रहेगी। आपको जब भी यूज़ करना है, एक से दो घंटे पहले आप इसको रूम टेम्परेचर पे निकाल दें और फिर यूज़ करें। अब जो दो टेबलस्पून दही बचा था उसको अच्छे से फेंट लेंगे और इस चटनी में मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे ये चटनी को। अब एक तड़का रेडी करना है। एक तड़का पैन लेंगे और उसमें ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून Oil. फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे। अब ऐड करेंगे वन फोर टीस्पून Sarso. साथ ही ऐड कर देंगे Kadhi Patta leaves. सौटे कर लेंगे। बिल्कुल रेडी है ये, फ्लेम ऑफ करेंगे और ये सारा मिक्सचर जो तड़का हमने रेडी किया है वो coconut chutney में डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो रेडी है घर पे बनाई गई आसानी से कम इंग्रेडिएंट्स के साथ coconut chutney. मार्केट से ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा, मेरी गारंटी है। ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को और मेरे साथ शेयर करना ना भूलें सजेशंस एंड कमेंट्स। मिलूंगी ऐसी ही और मज़ेदार recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care. Don't forget to like, share and subscribe.